तो INDI गठबंधन की सीटों का बंटवारा होने से पहले ही साथी एक एक कर गठबंधन से बाहर होने की सोच रहे हैं। नीतीश कुमार के बाद ममता दीदी भी INDI गठबंधन को अलविदा कह सकती हैं। वाम दलों का दावा है कि टीएमसी इंडिया गठबंधन से अलग होने जा रही है। बंगाल में जिस तरह से राहुल गांधी की न्याय यात्रा को ममता ने समर्थन देना तो दूर की बात, कई जगह पर जाने के लिए परमिशन तक नहीं दी। उसके बाद भी राहुल गांधी ने ममता पर सीधा हमला नहीं बोला, लेकिन अधीर रंजन चौधरी ने ममता पर हमले की कोई कसर नहीं छोड़ी। कल फिर से बंगाल में पहुंची राहुल की न्याय यात्रा में वामपंथी कार्यकर्ताओं और समर्थकों की एक बड़ी भीड़ न्याय यात्रा में शामिल हुई। इस दौरान सीपीएम के प्रदेश सचिव मोहम्मद सलीम ने पार्टी की केंद्रीय समिति के सदस्य सुजन चक्रवर्ती और अन्य नेताओं के साथ रघुनाथगंज में राहुल गांधी से मुलाकात भी की। मुलाकात के बाद सलीम ने कहा कि वामदल आरएसएस, भाजपा और अन्याय के खिलाफ अपनी लड़ाई का हिस्सा बनने के लिए कांग्रेस की इस यात्रा में शामिल हुई। सलीम ने आगे कहा कि टीएमसी इंडिया गठबंधन से खुद को अलग करने के लिए उत्सुक दिख रही है। सलीम का कहना है कि बहुत सारे लोग शुरुआत से इस गठबंधन में शामिल हुए, लेकिन कोई ये नहीं कह सकता कि कौन भाजपा के खिलाफ लड़ाई का हिस्सा बना रहेगा और कौन खुद को इससे अलग कर लेगा। ममता बनर्जी अब इससे खुद को अलग करना चाहती हैं और हम इसका स्वागत करते हैं। मतलब साफ है कि विपक्षी गठबंधन इंडिया में इन दिनों कुछ भी ठीक नहीं चल रहा, लेकिन कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने गठबंधन में टूट होने से इनकार कर दिया और टीएमसी का उन्होंने बचाव भी किया है।
इंडिया गठबंधन में कांग्रेस पार्टी है, तृणमूल कांग्रेस है, सीपीएम है, सीपीआई है, 27 पार्टियां हैं। इंडिया गठबंधन की सरकार बनेगी दिल्ली में। हम समझते हैं कि ममता बनर्जी की प्राथमिकता पश्चिम बंगाल में जो आज 18 सीटें हैं बीजेपी की, उसको घटाकर शून्य तक लाएं, वो ही मकसद हमारा भी है।
तो वहीं दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी की लिस्ट पर भी सियासत तेज है। डिंपल यादव ने तो अगर कहें इनडायरेक्टली कांग्रेस को वक्त रहते संभलने तक की चेतावनी दे दी। दरअसल कांग्रेस चाहती है कि मायावती गठबंधन का हिस्सा बने, इसलिए सीट बंटवारे में देरी हो रही है। लेकिन akhilesh yadav नहीं चाहते कि बीएसपी गठबंधन का हिस्सा हो, क्योंकि इसमें उनको सीटों का बंटवारा करना पड़ेगा। इसलिए यहाँ पर आसार तो ऐसे ही लग रहे हैं कि ममता के बाद अखिलेश भी INDI गठबंधन को बाय बाय ना कर दें।